नमस्ते, सत श्री अकाल, आदाब, खमागिनी, केम छो, केरो हाल का सकाय। मैं हूं करण रजानी, आप देख रहे हैं बॉलीवुड की खबरें लगातार हमारे साथ हमारे चैनल BollywoodHelpline पर। दोस्तों, आपको पता है मैं हमेशा SMITA PARIKH की बात करता रहता हूं। वो Sushant Singh Rajput की काफी अच्छी मित्र है, हालांकि मेरी भी काफी अच्छी मित्र है। आप काफी फोटोज वगैरह आपने मेरे देखे होंगे SMITA PARIKH के साथ में। SMITA PARIKH के Sushant Singh Rajput के साथ में काफी क्लोज रिलेशंस थे, जो हमें भी पता है। हमने भी देखा है कि SMITA PARIKH जो है वो हमेशा Sushant Singh Rajput को कुछ ना कुछ गिफ्ट देती थी हमारे सामने। मैं जब भी वहां पर उनसे मुलाकात करता था SMITA PARIKH से, तब मैं देखता था कि Sushant Singh Rajput के लिए वो कुछ ना कुछ एक तोहफे लेकर जाती थी SMITA PARIKH. ऐसे में SMITA PARIKH मेरे साथ पूरे सोशल मीडिया पर है। उनका अभी अभी एक पोस्ट आया, हालांकि हमेशा उनका एक पोस्ट आता है Sushant Singh Rajput को केस को लेकर, क्योंकि उनको एक जस्टिस चाहिए। अभी हाल ही में मैंने उनसे कुछ दिन पहले बात की थी फोन पर, जहां से मुझे पता चला कि उन्होंने एक मन्नत भी मांगी है और उन्होंने कहा था कि हम सभी चलेंगे केदारनाथ के दर्शन पर, क्योंकि जो Sushant Singh Rajput थे वो शंकर भगवान के काफी बड़े भक्त थे। अब मैं आपको अगर बताऊं उन्होंने क्या लिखा है, तो वो उन्होंने एक खुशी जाहिर की है अपनी सोशल मीडिया पर, जो मैंने अभी अभी पढ़ा, और उसमें उन्होंने कहा है कि NCB अपना काम बहुत ज्यादा तेजी से कर रही है। पहले रकुलप्रीत, उसके पहले रिया चक्रवर्ती, शौविक चक्रवर्ती, सैमुअल मिरांडा, और अब उन्होंने कहा इतनी ज्यादा तेजी बढ़ गई है NCB की कि मैं बहुत ज्यादा खुश हूं। उन्होंने नाम लिए हैं कुछ बॉलीवुड अभिनेत्रियों के और कहा है कि बहुत अच्छा हुआ है कि इतना जल्दी जल्दी इनको बुलाकर जो है NCB पूछताछ कर रही है। नाम है Deepika Padukone, Shraddha Kapoor जो कि है शक्ति कपूर की बेटी, सैफ अली खान की बेटी Sara Ali Khan, ये तीनों के नाम लिए हैं। यानी कि उन्होंने कहा कि Deepika, Sara और Shraddha को जल्द से जल्द NCB ने बुला लिया पूछताछ के लिए। मैं बहुत ज्यादा खुश हूं कि NCB जो है वो काफी तेजी से, जो रफ्तार से अपना काम कर रही है। लेकिन उन्होंने कहा कि सीबीआई से हमारी काफी ज्यादा उम्मीदें हैं। हालांकि वो मुझसे भी जब भी बात करती है तो ये बात हमेशा कहती है कि करण, ये हम सीबीआई से जो जस्टिस की मांग है वो सभी की है, लेकिन SMITA PARIKH के आप पोस्ट को अगर देखेंगे तो काफी लोग उनसे सहमत होते हैं। कभी भी कोई लोग जो होते, कोई भी इंसान मैंने अब तक नहीं देखा जो उनसे नेगेटिव होता है। उनको मदर ऑफ ऑल रेडियोज भी कहा जाता है। मैंने उनका एक इंटरव्यू भी लिया था जहां पर उन्होंने मुझे कहा था कि आ, मैं मदर ऑफ ऑल रेडियोज हूं, आप देख सकते हैं उस इंटरव्यू को। लेकिन अब बात यह है कि NCB तेजी से काम कर रही है और सीबीआई जो है वो जस्टिस देने के लिए तैयार है, लेकिन SMITA PARIKH कह रही है कि फिलहाल बहुत तेजी से NCB का काम जैसे चालू है वैसे ही सीबीआई का काम भी शुरू होने वाला है। हम ऊपर वाले में विश्वास रखते हैं। ओम नमः शिवाय करते हुए उन्होंने अपने पोस्ट को खत्म किया और कहा कि जल्द से जल्द हमें न्याय मिलेगा Sushant Singh Rajput के लिए। आप देखते रहे बॉलीवुड की खबरें हमारे साथ हमारे चैनल BollywoodHelpline पर। मैं हूं anchor Karan Rajani. Take care and good bye.